कि आप सब लोग आई होप सब ठीक होंगे यह जो बना रहा हूं विए बना रहा हूं और आपको काफी शानदर लगे गाई और मैं वाद बता तो मैं कहां पर हूं भी आपको समझे कि हमें देखके कहां हूं है आपको मुझे अच्छा लगा इसलिए शूट किया । मैं अब अपना फिटबेक दिया काफी नीट और अपके पर आपको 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 कि को योग आपको झाल झाल सो मैं आ रहा था भी अट्लाटना से वाया शिकागो और अभी यहां क्यावा नेटा एरपोर्ट में कि यूजिली यह एरपोर्ट रहता है यह एरपोर्ट 24 गंटे का नहीं है सो लाइक अभी रात को बारा बज़े लेके मौनिंग के शिक्सों क्लॉक तक यह एरपोर्ट बंद रहेगा तो मुझे नहीं पता था बार्ट एन्ने को थैंक यू बोलना पड़ेगा कि उनने कैसे करके मैनेज करके तो मेरा स्टेव और यहां करवा दिया तो बस आज रात को म अभी इस एरपोर्ट में रहूंगा फाइनली तो आज हम यहां रहने वाले यह जगह जहां रुकने वाले फिलाल तो चलो थोड़ा बहुत सोफा तो है सब्सक्राइब करें तो अब लॉटल एक्सेस कर सकते हैं फिर उसके लिए आटी पीसी टेस्ट करा वापस फिर होटल मैंने अलड़ी बुक कर दिया था जो मैंने आप कैंसर करा दिया और मुझे लगई समझो कम से कम चाहाज आगी चपत लगई तो बट नो प्रॉब्लम अभी एरपोर्ट में है तो अराम से हैं जोई मैं अपने भाई फैमिली को भी बुलूँगा कि कोई भी अगर यहां आ रहा हो तो ध्यान रखना कि आपकी लॉंग हॉल्ट नाओ क्योंकि यहां पर बारा बज़े की बाद उक्निन नहीं देते तो म सब्सक्राइब कि अच्छी रही कि जो एने वाले उनने मुझे ब्लैंक ब्लैंक शीट और एक पिलो दे दिया राइट नाइट पर सोने के लिए सब्सक्राइब करते हैं तो आपको भी दिखाएंगे एरपोर्ट में क्या क्या और क्या क्या नहीं है अब बच्रे हैं दस और भी हैं वहारा काफी लंबा होड़्ट और लगब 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 होड़ हो चुका है बन जैसा कि आप देखी रहे हो कि सब्सक्राइब का वाश्रूम और में और में किस्ट्राइब का वाश्रूम भॉब उबब लगाएंगे लगब गूग जाऊ जाऊ बाऊचज दूले शूले कि अजग झाले कि अपले कि अज़ कहा हुआ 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 तो यह आप जो मेरे पीछे देख रहे है लाउंज यह नरीटा का ट्रैवल लाउंज है और वस वर्स्ट यह है कि यह 24 गंटे नहीं है साध्याड वोजे बंद हो जाता है इसके विसे हम यहां एंट्री नहीं ले पाए पर बाहर उखना पड़ रहा है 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 तो वैसे पुरा खाली क्योंकि जैसे कि आप देखे रहे हैं वैसे यह एरपोर्ट है तो नहीं 24 गंटे के लिए इस पर बास उसी कारण आप यहां रुकाओं में देखते हैं जब जब मीन खुलेगी दब तक शूट करते रहेंगे है तो बस अब बज़रें रात के तीन अब ही तीन घंटे में एरपोर्ट खुल जाएगा बस तब तक देखतें क्या करना है कि रस्ट्रान कुछ खुले नहीं है खास तो बेटी करना बड़ेगा तो बस अभी हो गए है सब्सक्राइब के साड़े पांच और प्रैक्टिकली तो यह अभी आदे खंटे में खुल जाएगा एरपोर्ट तो मैं तो हूँ अभी एरपोर्ट में ही बस काफी नीन ले ली पूरी अब देखतें काब खुलता है एशली चाय और कॉफी की तरल अब लग रही है बड़ लेट सी कब तक मौका मिलता है चाय कॉफी का अना तब तब एट करते हैं करते हैं है सो फाइनली काई सब होगे मौनिंग और अपकर थोड़ा सा रूटीन और रूटीन के बाद बस वी जाएंगे अपने गेट के और और सबसे बेस्ट है आपको मैं आपे वाश्वूं का एक इंट्रेस्टिंग चीज दिखाता हूं सो लेट्स गॉ कि बस अब यहीं भी ब्रेश कर रहे हैं क्योंकि सुचा था कि मतलब भना भी लेंगे पर वह बोल रहा है अब बात क्यों से तो ने बोला कि अराउंड एट ओक्लॉक खुलेगा एट टू एट हर्टी तब आपके हमाँ पर शावा ले सकते हैं तो शावा अराम से ले सकते हैं इस्ट उससे पहले तोड़ा ब्रश कर ले मौहा दो लेते में फ्रेश हो जाते हैं और यहां पर एक इं देखें डबल टाट डोर है तो यह दोर होते हैं बंद ऐसे और यहां पर आपने इसको किया लॉक है और यूज करने से पहले आप लेनो थोड़ा साथ टिश्यू इसको स्प्रेइब करो आप इसको अराम से वाइप कर सकते हो वाइप करने में अब यूज कर लिया यहां दियों है बटन जो मैं देखें ने बटन यह फ्लॉश का बटन देखाऊ आप आप इसी टाइप है कि प्रेशर है और यह जो अभी हाट का शेप तो नहीं है आप समझे होंगे यह वियर और फ्रांट प्रेइब करते तो इसमें साउंड बढ़ जाती देखो इसमें साउंड बढ़ गया है तो आप राम से इसको हूज कर सकते हो कि प्रेशी बढ़ान है अब करने के तो फर्न दो चलिए पाकि यह फ्रांट रियर फुली एलेक्ट्रोनिक और यहां पर अपसे बेबी सीट भी दी हुए है अगर इसे बच्चे के साथ आते हो तो यहां उसको बढ़ा दो आप अपना काम कर दो फिर बच्चे को लेकि चलिए जाओ सो यह फुली एलेक्ट्रोनिक है और यह बढ़न से अब है अब है तो है दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग सो यहां तक आप पहुच गे तो मतलब आपने मेरा काइंड ओफ नाइट स्टे देख लिया सो यूजिली मैं यहां पर फसा गैसे कि पहले मेरी फ्लाइट थी दोहा क मतलब वायट दोहा मुंबई थी तो कैसे हो गई कि अभी दोहा में चल रहा है फीफा इंक सो फीफा की वाजिसे काफी टिकेट्स थे हैं वह जंबल टप हो गई है उसके वाज़ी से मैं नरीटा फो गया तो नरीटा मीं क्या है कि यह 24 खंटे वाला एरपोर्ट नहीं है यह ट्रीस के बाद 6000 क्लॉक उटोमेटिक अपन होता है तो शिकागो बनें मुझे बोला गया कि आप हेस का भड़ी फॉड़ करने देंके तो मैंने से मोला कि है मैं भूलनें पूसरा भाद अगर आप पूस्िटिव आता है तो अप मुंबऑी नहीं मैंने वह नहीं जो और मुंबई नहीं जाओंगा मैंने वेक्शिनिशन इंडिया में दो की जरूते हैं तो बोते जपान में तीन की जरूते हैं फिर उनने फानली यहां पर एएर्लाइन जिसके तरू मैंने बूग किया था सो काफी help हुई एरने के थिरू उन्होंने मुझे बोला कि सर आपके पास दो option है और second option best है पहले ही बोल दिया कि आप हम आपको एक जगह यहीं पर ठहरा दे थे within a hotel I mean within a airport so within a airport मैंने यहां पर वेट किया और pillow चादो सब कुछ नहीं पर मुझे प्रवाइड कर दिया एंड उसके बाद पस यहां पर land up हो गए finally so अभी gate मिला है 51 यहां से अभी है तीन से चार गंडे बाद flight so let's see क्या होता है कि सो बस मैं यहीं बोलूगा कि अगर आप इस तरफ से आ रहे हो तो ध्यान रखना कि नरेटा एक क्लोजड वाला एएपोर्ट है जो बारा बज़े के बाद नाइट में क्लोज हो जाता है और सिधा छे बज़े मौनिंग में उपन होता है यहीं अगर हेनिडा की बात करें तो हेनिडा 24 गंटे वाला एएपोर्ट है और मैंने पुछा यहां पर क्या रीजने बंद करने का तो बोलते हैं कि यहां कुछ करफ्यू वाला सीन है कुछ सीन बजह भगा मेबी फ्लाइट वाला सीन की फ्लाइट नहीं आती बारा दック зад ma dya najin ुड्ती है सब रहए सबुक्राइब, बस तो let's hope for best आप यहां पर ध्यान उखिगा नेक्सिटम जभी जब भी आए लभी होल् होते हैं सो यह राराइजिंग कि ट्राइ करते हैं मैक्सम आपको एरपोर्ट घुमाने की वैसे तो यहां तीन टर्मिनल है और मैं हूँ अभी टर्मिनल वन में सो टर्मिनल वन में ही मेरी लांडिंग हुई थी और यहीं से टेक आफ है सो इस वीडियो में आपको के वल टर्मिनल वन ही नजर आएगा सो जो भी आप देख रहे हैं वैसे तो अभी जस्त अभी खुला है छे बजे खुला है और क्राउड उतना नहीं है क्राउड दिरे दिरे बड़ेगा सो जस्त वेट और वाच सो यह गेट असाइंड हुआ है अभी टाइम है काफी तब अगे ड्रिंक पिते हैं क्या है अभी टाइम है अभी टाड़ेगा सो जस्त वाचे दो अगर शेखे पिते हैं झाल झाल